हेलो दोस्तो, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूटूब चैनल मैट्स वाटिका में दोस्तो मैं हुर पेस यादव और इस वीडियो में हम लोग सिंप्लिफिकेशन के पार्ट वन को देखेंगे और पार्ट वन में हम लोग इस तरह के कोश्चन को बनाने का ट्रिक देखेंगे यहना एक ऐसा ट्रिक हम आपको बताएंगे जैसे देखते ही ऐसे कोश्चन का अंसर कर सकते हैं जैसे देखिए अगर हम इसका सॉलूशन करें तो केबल इसके पहले पार्ट को तोरेंगे आपका आंसर आ गया 1-1 बट्टा 12 यानि कि 11 बट्टा 12 तो आपका आंसर बिकल्प भी हो गया ठीक है मातर इतना calculation हम लोग करेंगे इस तरीके के question का answer करने के लिए लेकिन इस तरीके से answer इतना जल्दी answer निकालने के लिए आपको पहले इसके कुछ basic concept को समझना पड़ेगा basic concept देखें क्या है कि जब भी नीचे वाला दोनों का अंतर उपर में रहे जैसे देखो आप 2 और 3 में अंतर कितना का है एक का है नीचे वाला दोनों में अंतर उपर में दिया जाए तो हम इसके लिए 1 बट्टा 12 उपर में हमें इसा 1 ही लिखना उपर में कुछ भी रह एग फिर भी उपर में एक लिखना आप, 1 बटा 2, माइनस 1 बटा 3 लिख सकते हैं, नीचे वाला दोनों का अंतर जब भी उपर में रहे, तो हम इसके लिए 1 बटा 2, माइनस 1 बटा 3 लिख सकते हैं, ठीक है, similarly, अगर हम बात करें आपसे, एक बटा 3 गुणे 4, पुर्णा देख लिजए, यहाँ पर नीचे वाला दोनों का अंतर देखिए, 3 और 4 में अंतर कितना का है, एक का है, उपर में अंतर अबलेबल है, तो हम इसके लिए क्या लिख सकते हैं, एक बटा 3, माइनस 1 बटा 4, अच्छा, ऐसे जो आप लिख रहे हैं, एक बार इसको कैल्कूलेशन करके विचे कर लिजे, कि क्या इस तरीके से, इस संख्या के बदले में जो ऐसे लिखे हैं, उसका लाब, जो कोशन आप देखे हैं, उहां मिलने वाल है हम लोगों को, है ना, लेकिन क्या इसको हम इतना लिख सकते हैं, तो एक बार भैलू निकाल के देख लेते हैं, इधर देखे भैलू क्या है, एक बटा बारा, इधर भीन का घटाओ कड़िए, तीन और चार का लसे में बारा, यहां तीन चौके बारा तो चार होगा, 4-3-12 तो 3 होगा 4-3 यानि कि 1-12 इधर भी है 1-12 इधर भी है तो कहने का मतलब है कि इसके बदले में इतना लिखा जा सकता है कोई दिकत नहीं है तो जब भी नीचे वाला दोनों कांतर उपर में रहे ध्यान रखिएगा एक condition है नीचे वाला दोनों कांतर उपर में रहना चीए तभी हम ऐसा लिख सकते है similarly अगर हम आपसे कहे 2 बटा 5-7 यहां भी आप लोग ध्यान रखोगे 2 बटा 5-7 नीचे वाला दोनों कांतर देखिए 5 और 7 में कितना कांतर है 2 कांतर है नीचे वाला दोनों कांतर उपर में रहे तो इसके लिखे एक बटा 5 अब उपर में 2 मतलिखना आप पस अंतर उपर में रहे इसी से मतलब है उपर में हमेसा लिखेंगे हम 1 ही तो 1 बटा 5-1 बटा 7 अब आपके दिमाग में एक छोटा सा confusion जाएगा आप सोचोगे कि sir यहाँ पे मेरा मन कर रहा था कि हम 2 बट्टा 5 माइनस 2 बट्टा 7 लिखे तो अगर आप 2 बट्टा 5 माइनस 2 बट्टा 7 लिखते तो गलत हो जाता देखो calculation करते हम 5 और 7 calcium क्या होगा 35 5 सते 35 तो 7 माइनस 7 पंचे 35 तो 5 7 माइनस 5 दो बट्टा 35 यह अभी आपका क्या है 2 बट्टा 35 है तो बराबर आ गया आपको बस इस पे ध्यान रखना है कि हम इसके लिए इतना लिख सकते हैं ठीक है इसके लिए हम इतना लिख सकते हैं similarly अगर हम आप से कहे एक डाटा और देख लिजे अगर हम आप से कहें 3 बट्टा 7 गुने 10 के लिए क्या लिख सकते हैं तो पुना चेक करिए आप नीचे वाला दोनों का अंतर देखे उपर में है हाँ सर 7 और 10 में 3 का अंतर है और उपर में 3 अबलेबल है तो इसके लिए हम लिखेंगे 1 बट्टा 7 माइनस 1 बट्टा 10 1 बट्टा 7 माइनस 1 बट्टा 10 लिख सकते हैं आप कैल्कुलेशन करके चेक कर लो इसका भैलू आपका इतना ही आएगा अब इसका लाव देखे कहां आपको मिलने वाला है गौर से देखे इसका जो लाव आपको मिलने वाला है एक बिल्कुल छोटे से कुश्चन से आपको हम यह आप दिखला देते हैं जैसे 1 बट्टा 2 गुने 3 पलस 1 बट्टा 3 गुने 4 पलस 1 बट्टा 4 गुने 5 पलस 1 बट्टा 5 गुने 6 अब इसको ले जाए जहां तक आपके जी में हो ठीक हम यही तक छोड़ देते हैं बट यह स्रीज यही तक में रुकेगा यह स्रीज आपका 99 में तक 100 तक भी जा सकता है लेकिन कहीं तक भी जाएगा उसका आणसर आप बर्याराम से कर पाओगे अगर आप इसको समझ जाते हो तो देखो इसमें नीचे वाला दोनों कांतर उपर में है तो हम इसके लिए एक बट्टा दो माइनस एक बट्टा तीन लिख सकते हैं अरे अभी तो आपने सीखा था ना कि जब भी नीचे वाला दोनों कांतर उपर में रहे इसके बदले इतना लिख सकते है, हाँ सर, बिल्कुल लिख सकते हैं, पलस, इसके लिए देखिए, इसके लिए नीचे वाला दोनों कांतर उपर में है, तो 1 बटा 3 माइनस 1 बटा 4 तो लिखोगे न, लिखेंगे सर, पलस है तो पलस, इसके लिए बताओ क्या लिखोगे आप, एक बट्टा चार माइनस एक बट्टा पांच लिखेंगे सर उसी तरीके से पलस है तो पलस इसके लिए एक बट्टा पांच माइनस एक बट्टा चे लिख सकते हैं ना हाँ sir बिल्कुल लिख सकते हैं इतना लिखा जा सकता है यही तो आपने अभी just बताया था यही चीज़ तो आपने उपर देखा था ना कि जब भी नीचे वाला दोनों कांतर उपर में रहे तो इसके लिए हम ऐसे लिख सकते हैं इसमें भी value आपका वही आजाता है equal आजाता ह एक बट्टा 4 माइनस में एक बट्टा 4 पलस में कट गया एक बट्टा 5 माइनस में एक बट्टा 5 पलस में कट गया इसको मत कार देना एक बट्टा 6 नहीं कटेगा क्योंकि एक बट्टा 6 माइनस में तो है बट्टा आगे एक बट्टा 6 पलस में नहीं है तो वह नहीं बीच में चिन क्या बच रहा है माइनस बच रहा है तो अब आगे जब भी अब आगे जब भी ऐसा question मिले न तो आप इस line को तो करना ही मत आप इस line को तो करना ही मत इस line का काम करना तो बेबफूफी होगा हमारे लिए जब भी इस pattern पर question आए pattern समझ लिजे एक बटा दो गुने तो बीच वाला सब कर जाएगा एक सुरू वाला बचेगा मतलब की एक बटा दो पकर लेना है एक सुरू वाला यानि एक बटा दो और एक लास्ट वाला यानि एक बटा छे और इसके बीच में चिन क्या बचेगा माइनस का बस यही line हमारा calculation होगा अगर आपने concept को समझा है तो अब calculation कर लो 2 और 6 का LCM क्या होगा छे 2 ती यहाचे तो 3 माइनस 6 कम छे तो 1 3-1, 2, 2, 6, 2, 6 का value क्या हो जाएगा सर 2, 6 का value to 1, 3 हो जाएगा यानि हमारा answer क्या हो जाएगा 1, 3 हो जाएगा concept आपके समझ में आ गया है जब भी नीचे वाला दोनों कांतर उपर में रहे तो बीच वाला जो भी होगा वो सब आपस में कटेगा एक सुरू वाला बचेगा और एक लास्ट वाला बचेगा एक सुरू वाला बचेगा एक लास्ट वाला और उसके बीच में क्या बचेगा माइनस का बचेगा अब आज आई हम लोग question पर आते हैं इस question को हम लोग करेंगे बाद में ठीक है, इस question को भी बाद में करेंगे, आज हम इस question से शुरुआत कर लेते हैं, question number 3 से शुरुआत करते हैं, गौर करिए, नीचे वाला दोनों कांतर देखे, उपर में है, हासर है, नीचे वाला दोनों कांतर उपर में है, हासर है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, एक और एक लास्ट वाला यानि कि एक बट्टा 100, एक सुरू वाला यानि एक बट्टा 1 और एक लास्ट वाला यानि एक बट्टा 100 बचेगा, और इसके बीच में चिन क्या हो जाएगा, माइनस का, यही चीज तो आपने सिखा है न, एक बट्टा 2 माइनस में, एक बट्टा 2 मतलब की एक, और लास्ट में कौन है, एक बट्टा सौ, बीच में चिन क्या होगा, माइनस, एक में से एक बट्टा सौ, माइनस करोगे, 99 में बट्टा सौ आ जाएगा ना, भीन का घटाओ तो पता है ना, इसके बट्टा में कुछ ने, ये तो सौ से, इसमें सीधे गुना तो सौ, माइनस, एक 99, 99 में बट्टा सौ, हमारा आंसर 99 में बट्टा सौ आ जाएगा, आप कुछन को देखोगे, और इसका आंसर कर पाओगे, ठीक है, चलिए, अब हम लोग आ जाते हैं, आगे, बिल्कुल सुरू से अब हम लोग चलते हैं, लिजे, यह कोशन था आपका पहला, देखो, इसमें क्या करना है न, एक बट्टा दो है, तो एक बट्टा दो के लिए हम एक बट्टा, अगर यही पे तोर ले इसको हम, अगर यही पे हम तोर ले, तो एक बट्टा एक गुने दो लिख सकते हैं, पलस छे के लिए क्या लिख सकते हैं, एक बट्टा दो गुने तीन लिख सकते हैं, पलस बारा के लिए एक बट्टा तीन गुने चार लिख सकते हैं, देखो न, आप यह क्या है, एक गुने दो है, 6 मतलब 2-3-12, यानि 3-4, 4-5, 5-6, 6-7, 7-8 उसी तरह से अंति में एक बट्टा क्या लिकेंगे हम 11-12, 132 आजाएगा और इसके लिए तो हम इतना लिख सकते हैं 2 के लिए 1-2, 6 के लिए 2-3, 12 के लिए 3-4 अब जब आप सब को तोड़ लिजेगा तो वह उसी पैटर्न पे आ गया ना नीचे वाला दोनों कांतर उपर में समझ पारे आप नीचे वाला दोनों कांतर कहां है उपर में, यहाँ भी नीचे वाला दोनों कांतर उपर में तो इसमें सब कटेगा एक सुरू वाला तो सुरू वाला क्या है, एक बट्टा एक यानि की एक, और लास्ट वाला क्या है आपका, एक बट्टा बारा, यही चीज तो आपको बताया गया था, एक बट्टा बारा, और इसके बीच में चीन क्या बचेगा, माइनस का, बस कर लो इतना calculation आप, आपका आणसर आ जाएगा 12 में 1 से गुना करेंगे 12 माइनस 11, ऐक ग्यारा बट्टा बारा, आपके इस question का answer कितना आगया, एक ग्यारा बट्टा बारा, एक शुरू वाला, जब आप इसको तोरो गे ना, तो शुरू वाला क्या है, एक गुने 2 है, जिरू मतलब एक गुने 2, 6 का मतलब दो गुने 2, इ जिनका जूर करने के लिए तो बहुत लंबा kealculation हो जाएगा, 15 के लिए एक बट्टा हम 3 गुने 5 लिख सकते हैं, क्या, आसर लिख सकते हैं, पलस 35 के लिए 5 गुने 7 लिख सकते हैं, लिखा जा सकता है, चलिए 63 के लिए 7 गुने 9, उसी तरह से आगे देखिए 99 के लिए 9 गुने 11 और 143 के लिए 11 गुने 13 पैटर्न बस समझ लिजी कितना की अंतर पे चल रहा है अना तीन गुने 5, 5 गुने 7, 7 गुने 9, 9 गुने 11, 11 गुने 13 यही तो पैटर्न चल रहा है अब आप बताओ कि होगा क्या होगा या कि बीच वाला सब कटेगा एक सुरू वाला यानि एक बट्टा 3 पैटर्न जब नीचे वाला दोनों का अंतर उपर में रहे ne जब नीचे वाला दोनों का अंतर उपर में रहे, यह बात तो हम बार बार बोलते थे, लेकिन यहां देखिए क्या नीचे वाला दोनों का अंतर उपर में है, अंतर है दो का उपर में एक है, यानि नीचे वाला दोनों का अंतर उपर में नहीं है, तो हम इसके लिए ऐसा कैसे लिख सकते हैं, ऐसा तो तब लिखते जब नीचे वाला दोनों का अंतर उपर में रहता, घबराईए मत यहां गौर से देखिए, अगर ना अंतर है फिर भी इतना काम कर लिजिएगा ना बीच वाला सब कटेगा, एक शुरू वाला एक लास्ट वाला बचेगा, ठीक है इसके बीच में चीन माइनस का होगा यही करते थे ना, यही करिए और अंतर उपर में नर है, तो सिर्फ क्या करना है अंति में स्टेज में आपको, अंतर से कर देना है भाग, तो यहां भाग कर देंगे कितना से, दो से, अब सुल्ब करिए तेरा माइनस तीन, भीन का जोर करिएगा तो तेरा तिया उन्चालिस होगा यहां तीन से तो तेरा और तीन दस बच्टा उन्चालिस और यहां पर देखिए, भाग के जगा गुना देंगे तो 2 उल्टा हो जाएगा 1 बटा दो यही होगा ना भाग उल्टा होगा तो गुना भाग के जगा गुना का चिन लिखते हैं तो यह उल्टा दो के बटा में कुछ नहीं तो 1 बटा दो 2 से काटिए 2 पंचे 10 यानि 5 बटा 49 आपका आंसर आ गया आपका अंसर कितना आ गया पांच बट्टा 49 आ गया बात समझ पाए हैं आप नीचे वाला दोनों का अंतर उपर में नहीं था तो हम फाइनल आंसर में क्या किये बस अंतर से भाग कर दिये ओके चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोशन देख लीजे अगला है आपका एक बट् इ। एक बट्टा 3 के लिए क्या लिख सकते हैं एक बट्टा 1 गुने 3 पलस 15 के लिए एक बट्टा तिन गुने 5 देखो अब पलस आगे donnéखो 35 है तो 5 गुने 7 पुना आगे देखी 53 है न तो 7 गुने 9 और आगे आपका 9 में है तो 9 गुने 11 लिखा जा सकता है ना तो इन सब वो को हम तोड़के इस तरीके से लिख लिए, ठीक है, चलिए, तीन के लिए गुने 3, 15 के लिए 3, 15, 15, 15, 35, 63 के लिए 7 गुने 9, तो पैटर्न आप देखिएगा तो समझ जाएगा, एक 3, 3, 5, 5, 7, 7, 9, 9, 11, अब आप बताएगे के ऐसे question में क्या होता है, बीच बाला सब करता है, एक सुरू बाला, तो एक बटा एक, यानिकी एक, और एक last बाला, एक बटा एक 11, हैं ना, और इसके बीच में चीन क्या होता है, माइनस का, यही बसता है, लेकिन ऐसा कभ होता है, जब नीचे बाला दोन जाएगा हमारा अब इसका क्रिया करिए 11 में से 1 माइनस करिए 10 बटा 11 और भाग के जाएगा गुना 2 है तो 1 बटा 2 हो जाएगा 2 से काटिए 2 पंचे 10 अरे भाग के जाएगा गुना लिखती है तो यह उल्टा हो जाता है न क्या जाएगा आपका इसका आंसर 5 बटा 11 तो इस अगले कोश्चन का भी आपका आंसर हो गया 5 बटा 11 ठीक है शलिए बढ़ते आगे लिजे इस कोश्चन को दो आप बनाई चुके है इसमें एक शुरू बटा एक यानिकी एक और एक लास्ट बटा एक बटा सो आगे चलिए यहाँ पे आप देखिए क्या है यहाँ पे एक गुने 2-2-3-4 अंतर देखे दोनों में एक का ऊपर 마음에 है यहाँ पे लिए इस दोनों में अंतर एं एन पलस वन एक का ही है तो इसमें भी एक सुरू वाला यानि एक बटा एक मतलब कि एक और एक लास्ट वाला एक बटा एन पलस वन यहीं तो बचेगा न एक बटा एन पलस वन और इसके बीच में चिन क्या होगा माइनस का होगा ठीक है एन दे एक स्दे क्या फर्थ पड़ता है, तरीका हमारा वुही रहेगा बीच वाला सब कटेगा एक सुरू वाला यानी 1 बटा 1 और एक लाश्ट वाला यानी कि 1 बटा 1 और बीच में चिन क्या होगा, माइनस का होगा अब भीन का जोर और घटाओ अगर आपको पता है, तो उसके हिसाब से calculation आप कर लीजिए, इसके बटा में कुछ नहीं है, तो n पलस 1 से सीधे 1 में गुना, तो n पलस 1, ठीक है, उसके बाद minus 1 है, तो minus 1 रहेगा, और बटा में जो है, वही रह जाता है, ठीक है, भीन का जोर की है, यह तो आपका घटाओ की है, ठीक है, अब plus 1 से minus 1 cancel हो गया, उपर में क्या बचा, n, और नीचे में क्या बचा आपका, n plus 1, आंसर अगर इतना है, तो ठीक है, नहीं, तो देखते हैं, तो n बटा n पलस 1 आंसर नहीं है, आंसर है, एक से छोटा, एक से बड़ा, एक बटा, दो से छोटा, हम सोचते हैं, कि यहाँ जो हमारा आंसर आया है वह इसमें से किस option के बराबर है तो n में n पलस 1 से भाग करी यानि उपर में छोटा संख्या नीचे में बरा संख्या n बटा n पलस 1 फॉर्म का कोई भी संख्या लिजे तू उपर में 4 तो नीचे में उसे एक ज्यादा 5 चार में 5 से भाग करीए 0 दसमलग 40 हो जाएगा 8 पंचे 40 0.8 यह कितना आया एक से कितना है छोटा है कोई भी संख्या लिजे उपर में 9 लेंगे तो नीचे में कितना हो जाएगा 10 भाग करीए 9 में 10 से 0.9 लेखो न इन बटा n पलस 1 का फॉर्म है न इस संख्या का 0.9 आया मतल करेंगे तो मान हमेशा क्या होगा एक से छोटा आएगा छोटी संख्या में बड़ी संख्या से भाग करिएगा तो मान आपका एक से छोटा आजाएगा ठीक है आगे बढ़िए लीजे इस अगले कुश्यन को देख लीजे उस फॉर्म पे ले जाए उस पैटरन पे ले लास्ट में एक बट्टा एन इंटू एन पलस वन यही तो है ना इसी का तो मार निकालना है ना हम तोड़ लिए एक गुने दो दो गुने तीन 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 गुने चार चार गुने पांच पांच गुने छे शे गुने साथ यही तो है है ना अब ऐसे कोश्यन में बीच वाला सब करता, एक सुरू वाला, एक बट्टा एक, और एक लास्ट वाला एक बट्टा इन पलस वन और इसके बीच में चीन क्या बचेगा माइनस, यही तो बसता है न अब कैलकुलेशन कर लो मेरे भाई, यहां से आप इन पलस वन से एक में गुना तो हमारा आंसर यही एन बट्टा इन पलस वन हो जाएगा, यानि कि बिकल्प डी हो जाएगा, कोई प्रॉबलम आपको इस कोश्चन में नहीं होना चीए, एक सुरू वाला एक बट्टा एक यानि एक और एक लास्ट वाला यानि एक बट्टा इन पलस वन ठीक है, एक बट्टा इन पलस वन बचेगा, यही तो बचेगा ना अब भीन का घटाओ करना है, तो इसके बट्टा में कुछ नहीं है कुछ नहीं है, तो आप एक भी लिख सकते हैं तो एक और इन पलस वन का यानि पलस वन अब एक से भाग करेंगे, न पलस वन में तो एन पलस वन एक में गुना तो एन पलस वन, इससे बहतर है कि अगर किसी संक्या के बट्टा में कुछ नहीं होता है तो जो दूसरा संक्या है उसके बट्टा वाला से सीधे इसमें गुना करते हैं यही तो तरीका है ना चलिए आगे बढ़िए अगला देखे कोशन क्या है यह सातवा कोशन है यहां बोला गया है कि 1 बटा 5 गुणे 6 पलस 1 बटा 6 गुणे 7 पलस 1 बटा 7 गुणे 8 के पहले 20 पदों का योग क्या होगा यानि इसी तरीके का अगर 20 पद लिखा जाए तो उसका योग क्या होगा आप देखो यहाँ पे कि कितना पद लिखा गया है 1, 2, 3 पद लिखा गया है ठीक है कितना पद लिखना है हमें 20 पद अच्छा आप एक ही सोचो कि 5 से सुरू हुआ है 5 और 2, 7 7 तक लिखेंगे तो 2 पद हो जाएगा 5 से सुरू हुआ है अगर हम 8 तक लिखे 5 और 3, 8 तक लिख दे तो 3 पद हो जाएगा तो उसी तरह से 1 बटा 5 गुने 6 पलस 1 बटा 6 गुने 7 पलस 1 बटा 7 गुने 8 देखिए 5 से शुरू हुआ है अगर हम 5 और 3, 8 तक लिख दे तो 3 पद हो जाएगा, 5 और 4, 9 तक लिख दे तो 4 पद हो जाएगा, तो पहले 20 पदों का योग लिखना है, मतलब ऐसा ऐसा 20 पद लिखना है, तो 5 से शुरू करके 20 पद, यानि 5 पलस 20, 25 तक जाएगा, तो यहां स सुरू किये हैं, 7 तक लिखेंगे, यानि पहला 2 पद लिखना होगा, तो 5 और 2, 7 तक, पहला 3 पद तो 5 से सुरू करेंगे, 5 और 3, 8 तक, पहला 4 पद तो 5, 4, 9 तक, पहला 10 पद तो 5, 5, 10 तक, पहला 20 पद तो 5 और 20, 25 तक, यानि अंतिम पद 1 बट्टा 24 गुने 25 हो जाएग ठीक है, अब आप बताओ हमें कि इस पूरे स्रीज में बीच वाला तो सब कटेगा, क्योंकि नीचे वाला दोनों कांतर उपर में है, तो एक सुरू वाला यानि एक बट्टा 5 और एक लास्ट वाला यानि एक बट्टा 25, देखो देखो आप यहाँ पे, जो लास्ट वाला ह वह कितना एक बट्टा 25 और इसके बीच में चिन क्या रहेगा, माइनस का, बस कर लिजे आगे कैल्कुलेशन, 5 और 25 का LCM, 25 तो 5 माइनस, 25 में 25 से भाग करेंगे, एक में एक से गुना एक, 5 माइनस 14, चार बट्टा 25, यह कैल्कुलेशन तो आपके समझ में आता ही होगा, ए अगले पार्ट वन कर दिया है, समाप्त बहुत ही इंपोर्टेंट है आपके एक्जाम के पॉइंट आभ यू से, अगर आप अरेलवे NTPC या गुरूप D का एक्जाम देने के लिए जाते हैं, तो उससे पहले इस पूरे वीडियो को जरूर पूरी तरह से देखके जाईए आपूर्टेंट